हम कर रहे थे कक्षा नौ की विज्ञान का पंद्रहवा चैप्टर खाद्य संसाधनों में सुधार। तो आज हम करेंगे पार्ट टू में फसल उत्पादन प्रबंधन। तो फसल उत्पादन प्रबंधन में खाद्य संसाधनों के सुधार में हमने समझा था कि फसल उत्पादन में सुधार किया जाए जिससे कि हमको उच्च उत्पादन प्राप्त हो, ज़्यादा हमें उत्पादन मिल सके। तो उसमें हमने एक गतिविधि करी थी कि उनकी किस्मों में सुधार करके फसल उत्पादन में जो बीज काम में लिए जाते हैं, जो फसल होती है, उनकी किस्म में सुधार करके हम अधिक उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं, खाद्य संसाधनों में सुधार कर सकते हैं। दूसरी गतिविधि हम कर सकते हैं कि उनके प्रबंधन में फसल जो है उसको मैनेज करके भी हम अधिक उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं। तो इसमें कौन-कौन से फैक्टर्स आते हैं देखें तो फसल उत्पादन प्रबंधन, इसमें फसल उत्पादन की श्रेष्ठ उपज के लिए विभिन्न पहलुओं को नियंत्रित करना शामिल है। इसके लिए फसल उत्पादन के सभी पहलुओं को कौशलता के साथ, जो भी फसल उत्पादन में जो जो भी पॉइंट्स होते हैं उनको बड़ी स्किलफुली डील करना होता है, कौशलता के साथ उसको निपटाना होता है। धन अथवा आर्थिक परिस्थितियां किसान को विभिन्न कृषि प्रणालियों, कृषि तकनीकों को अपनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, क्योंकि आजकल इतनी सारी तकनीकें डेवलप हो गई है, इतने सारे इंस्ट्रूमेंट्स बन गए हैं जिससे कि कृषि को बेहतर बनाया जा सकता है। तो उसके लिए कौन एक ज़रूरी फैक्टर है? धन। उनकी जो आर्थिक परिस्थिति है ये महत्वपूर्ण फैक्टर है उसको बढ़ाने के लिए। तो योगदान, उच्च निवेश तथा फसल उत्पादन में सह संबंध है। तो कितनी फसल उत्पादन होगा और कितना पैसा हमारे पास है, इन दोनों में आपस में संबंध है और वो तय करता है कि कितना फसल मिलेगी। इस प्रकार किसान की लागत क्षमता फसल तंत्र तथा उत्पादन प्रणालियों का निर्धारण करती है। लागत क्षमता मतलब किसान कितना इन्वेस्ट करेगा, ये डिपेंड करेगा उसके फसल तंत्र पर और उसके उत्पादन प्रणालियों का, कौन-कौन सी प्रणाली का इस्तेमाल करके किसान फसल का उत्पादन करेगा। तो ये डिपेंड करता है कि वो कितना इन्वेस्ट करेगा। इसलिए उत्पादन प्रणालियों को भी तीन स्तर की हो सकती है। कौन-कौन से स्तर की हो सकती है? बिना लागत उत्पादन, कुछ इन्वेस्ट करने की ज़रूरत ना पड़े और उत्पादन हो जाए। अल्प लागत उत्पादन कि कम पैसा लगाकर भी अच्छा उत्पादन प्राप्त किया जाए, और अधिक लागत उत्पादन। तो इस तीन तरीके से भी किसान उत्पादन कर सकता है। फसल उत्पादन प्रबंधन में पोषक, सिंचाई व फसल पैटर्न का प्रबंधन शामिल होना है। यानी कि सिंचाई किस तरह से हो, फसल का पैटर्न कैसा रहे, ये तय करके फसल को मैनेज किया जा सकता है, प्रबंधन उसका किया जा सकता है। तो पोषक प्रबंधन सबसे पहले है कि हमें विकास, वृद्धि और स्वस्थ वैसे हैं, पौधों की वृद्धि के लिए पोषक पदार्थों की आवश्यकता होती है। तो पौधों को तो पोषक पदार्थ कहाँ से मिल जाते हैं? हवा से मिल जाते हैं, पानी से मिल जाते हैं, मिट्टी से मिल जाते हैं। हवा से क्या मिलता है? कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन मिल जाती है, पानी से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिल जाती है, और मिट्टी से अन्य पोषक तत्व जो भी उसको आवश्यकता होती है वो इससे वो पोषक पदार्थ प्राप्त कर लेता है। आवश्यक पोषक पदार्थों को इन श्रेणी में पाता जा सकता है। कौन-कौन से पोषक पदार्थ उसको आवश्यक होते हैं जो कहलाते हैं वृहद पोषक और सूक्ष्म पोषक, मैक्रोन्यूट्रिएंट्स और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स। तो मैक्रोन्यूट्रिएंट्स में कौन से आते हैं? इसमें छह पोषक शामिल हैं जो कि इसकी पौधों द्वारा काम में लिए जाते हैं। नाइट्रोजन, फास्फोरस, कैल्शियम, मैग्नीशियम और सल्फर, ये कहलाते हैं मैक्रोन्यूट्रिएंट्स क्योंकि इनकी अधिक मात्रा में पौधों को आवश्यकता होती है। और जैसा कि नाम से ये सूक्ष्म पोषक यानी कि ये चाहिए तो सही पौधों को, लेकिन कम मात्रा में चाहिए, इसलिए हम इनको सूक्ष्म पोषकों की श्रेणी में डालते हैं। ये कौन-कौन से हैं? Iron, manganese, boron, zinc, copper और मोलिब्डेनम, ये वाले तत्व की आवश्यकता होती है जो कि माइक्रोन्यूट्रिएंट्स कहलाते हैं। इन पोषकों की कमी के कारण पौधों की शारीरिक प्रक्रियाओं सहित जनन, वृद्धि तथा रोगों के प्रति प्रतिरोधक क्षमता पर भी प्रभाव पड़ता है। यानी कि किसी तत्व की कमी अगर हो जाती है तो वो उसके ऊपर प्रभाव डालेगी। अधिक उत्पादन प्राप्त करने के लिए मिट्टी में खाद व उर्वरक के रूप में पोषक तत्व मिलाए जाते हैं। यह फसल के उत्पादन को बढ़ाते हैं। अगर किसी जगह पर मिट्टी में, खेत में अगर पोषक तत्वों की कमी है तो उसमें हम क्या मिलाएंगे? पोषक तत्वों को शामिल करेंगे, जिससे कि पौधे की वृद्धि पर फर्क ना पड़े और उसकी वृद्धि अच्छी हो सके, उसकी जनन अच्छी तरह से हो सके और उनकी प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ जाए। तो वृहत पोषक और ये जो पाठ के अंदर वाले प्रश्न है, वृहत पोषक क्या है, इन्हें वृहत पोषक क्यों कहते हैं? वे तत्व जो पौधों की वृद्धि के लिए अत्यंत आवश्यक होते हैं वह वृहद पोषक कहलाते हैं, जैसे कि nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium और सल्फर। ये तत्व बहुत अधिक मात्रा में पौधों को जरूरी होते हैं, आवश्यक होते हैं, अतः इन्हें वृहद पोषक तत्व कहते हैं। पौधे अपना पोषक कैसे प्राप्त करते हैं? तो पौधे अपना पोषक कैसे प्राप्त करते हैं? हवा से प्राप्त करते हैं, पानी से प्राप्त करते हैं और मिट्टी से प्राप्त करते हैं। तीन ही चीज़ें उनके पास अवेलेबल है, उसी से वो अपना पोषक प्राप्त करते हैं। हवा से प्राप्त करते हैं कार्बन, ऑक्सीजन और पानी। ये तो कार्बन और ऑक्सीजन मिल जाता है इनको हवा से। और पानी से किस तरह से मिलता है? पानी में जो घुली हुई ऑक्सीजन होती है, जो जलीय पौधे होते हैं वो पानी से ऑक्सीजन प्राप्त करते हैं और हाइड्रोजन ऑक्सीजन मिल जाते हैं उनको, घुलित लवण मिल जाते हैं पानी से, और मिट्टी से विभिन्न पोषक तत्व प्राप्त करते हैं। मिट्टी में पोषक तत्वों की मात्रा बढ़ाने के लिए उसमें मिलाई जाती है खाद और उसमें उर्वरक मिलाए जाते हैं, जिससे कि पोषक तत्वों की पौधे को कमी ना रहे।
अब हम देखते हैं खाद क्या है। खाद एक प्राकृतिक उर्वरक है। ये पौधों को अच्छी वृद्धि देने के लिए, पौधों का अच्छा डेवलपमेंट हो, इसके लिए हम पौधों में खाद डालते हैं। जब मिट्टी में पोषकों की कमी होती है, न्यूट्रिएंट्स की, पोषक तत्वों की कमी होती है, तब उसमें हम खाद का इस्तेमाल करते हैं। इसे कैसे बनाते हैं? जंतुओं के अपशिष्ट तथा पौधे के कचरे से के अपघटन से तैयार किया जाता है। जो जीवित अपशिष्ट होता है, सजीवों का अपशिष्ट होता है, चाहे वो पौधा हो चाहे वो जंतु हो, उनका जो अपशिष्ट पदार्थ जब अपघटित होते हैं, यानी जो बड़े अणु होते हैं वो छोटे अणुओं में टूटकर मिट्टी में मिल जाते हैं, तो वो जो तैयार होती है वो क्या कहलाती है? खाद कहलाती है। खाद मिट्टी को पोषकों और कार्बनिक पदार्थों से परिपूर्ण करती है, जो कि बहुत उपयोगी होती है फसलों के लिए, पौधों के लिए। और क्या करती है ये? मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाती है। मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाने का मतलब ज़्यादा फर्टिलाइज हो जाएगी मिट्टी, तो जो पौधे उसके अंदर उग रहे हैं वो भी जल्दी जल्दी ग्रो करेंगे और हमको अच्छे फल देंगे, अच्छी सब्जियां देंगे। जिस भी उपयोग के लिए हम उसको उगा रहे हैं उसकी मात्रा भी अधिक होगी और उसकी क्वालिटी भी अधिक होगी, अच्छी होगी। तो विभिन्न जैव पदार्थों जिनसे खाद बनी है के आधार पर खाद को निम्न भागों में विभाजित किया जा सकता है। खाद को कैसे बना रहे हैं देखो, कंपोस्ट और वर्मी कंपोस्ट। तो कंपोस्ट यानी कि कोई खड्डा खोदकर उसके अंदर इन सारे अपशिष्ट पदार्थों को, जीव जंतुओं के, सजीवों के अपशिष्ट पदार्थों को डाल दिया जाता है। कंपोस्टीकरण प्रक्रिया में विभिन्न कृषि अपशिष्ट पदार्थ जैसे कि पशुधन का मलमूत्र, गोबर आदि, सब्जियों के छिलके, कचरा, जानवरों द्वारा परित्यक्त चारे, घरेलू कचरे, सीवेज कचरे, फेंके हुए खरपतवार आदि को गड्ढों में विलगित करते हैं, उनको गलाते हैं। खड्डा खोदकर उसके अंदर इन सभी कचरों को, जो कि सजीव कचरा, गीला कचरा कहलाया जाता है, उनको डाल के विलगित करते हैं, यानी कि उसको गलने के लिए छोड़ दिया जाता है। जब वो पूरी तरह गल जाता है, यानी कि वो अपघटित हो जाता है, तो वो जो तैयार होता है वो क्या होता है? खाद होती है, जो कि बहुत ज़्यादा उपयोगी है पौधों के लिए, जो कि मिट्टी को उपजाऊ बनाती है। कंपोस्ट में कार्बनिक पदार्थ और पोषक तत्व बहुत अधिक होते हैं। कंपोस्ट को केंचुए द्वारा पौधों तथा जानवरों के अपशिष्ट पदार्थों के शीघ्र निरस्तीकरण की प्रक्रिया द्वारा बनाया जाता है, इसे वर्मी कंपोस्ट कहते हैं। तो इस तरह के गड्ढे में अगर केंचुओं को डाल दिया जाए तो केंचुए उनके अपघटन की जो प्रक्रिया है उसको शीघ्र कर देते हैं, जल्दी कर देते हैं, उसमें स्पीड बढ़ा देते हैं। तो इस तरह से जो खाद तैयार की जाती है वो कहलाती है वर्मी कंपोस्ट कहलाती है।
दूसरी है हरी खाद। हरी खाद क्या होती है? फसल उगाने से पहले खेत, खेतों में कुछ पौधे, कुछ पौधे कौन से हैं? पटसन, मूंग, ग्वार आदि को उगा दिया जाता है और जब वो थोड़े से बड़े हो जाते हैं तो उसके अंदर पोषक तत्वों की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, तो उस समय खेतों में हल चला दिया जाता है। जब हल चल जाते हैं तो ये सारे कुचल जाते हैं और इनके जो सारे पोषक तत्व होते हैं वो सब मिट्टी में मिल जाते हैं, यानी कि मिट्टी में जो पोषक तत्वों की मात्रा बढ़ जाती है, तो इनको नाम दिया जाता है हरी खाद से। तो ये पौधे खाद में परिवर्तित हो जाते हैं और मिट्टी में नाइट्रोजन और फास्फोरस को परिपूर्ण करने में सहायता प्रदान करते हैं। तो इस तरह से ये दो तरह से खादों को, दो तरह की खादों का निर्माण किया जाता है। तो खाद को उपयोग करने के क्या-क्या लाभ हैं देखें। खाद में कार्बनिक पदार्थ खासकर ह्यूमस की अधिक मात्रा मिट्टी को बनाती है उपजाऊ। उसमें कौन सी मात्रा हो जाती है? ह्यूमस की मात्रा ज़्यादा हो जाती है। खाद के प्रयोग से पेस्टिसाइड्स व कीटनाशी का हानिकारक प्रभाव भी कम हो जाता है। जो पेस्टिसाइड्स उसके अंदर डाले जाते हैं खेती के अंदर, उनका प्रभाव भी खाद का इस्तेमाल करने से कम हो जाता है। रेतीली मिट्टी के पानी को रोकने की क्षमता को बढ़ाते हैं, उसकी संरचना में सुधार हो जाता है। अगर रेतीली मिट्टी है, यानी कि मिट्टी के कण थोड़े-थोड़े से बड़े हैं, तो उसके अंदर पानी भी नहीं ठहर पाता, पानी भी बह जाता है। लेकिन अगर उसमें खाद मिला दी जाती है, उस तरह की मिट्टी होती है, तो उसमें पानी को रोकने की क्षमता बढ़ जाती है। और जब पानी को रोकने की क्षमता बढ़ जाएगी तो क्या होगा, जो पौधा है वो अच्छी तरह से ग्रो कर पाएगा। चिकनी मिट्टी में कार्बनिक पदार्थों की अधिक मात्रा पानी को निकालने में सहायता प्रदान करती है और जिससे कि पानी एकत्रित नहीं होता है। तो रेतीली मिट्टी के अंदर तो पानी को रोकने का काम कर रही है, और जो चिकनी मिट्टी होती है जिसमें पानी बहुत ज़्यादा देर तक ठहरा ठहर जाता है, निकलता नहीं है, उससे वो नुकसान हो जाता है कि पौधे गलने लग जाते हैं क्योंकि पानी की मात्रा बढ़ जाती है। तो इसमें खाद का रोल क्या होता है, खाद जब उसमें मिला दी जाती है तो पानी बह कर निकल जाता है, वो थोड़ा सा ही मिट्टी कैसी हो जाती है, मोटी हो जाती है। तो इस तरह से खाद दोनों तरह की मिट्टी को फ़ायदा पहुंचाता है। फिर है खाद को बनाने में हम जैविक कचरों का उपयोग करते हैं, जीवों से जो प्राप्त होते हैं। इससे उर्वरकों के अत्यधिक उपयोग की आवश्यकता नहीं होती और इस प्रकार से पर्यावरण संरक्षण में भी सहयोग मिलेगा। जो उर्वरक केमिकल्स होते हैं जो बाजार में अवेलेबल होते हैं, जो मशीनों से बनाए जाते हैं, जब हम खाद का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उनकी आवश्यकता नहीं होती। और ये जो जैविक कचरे हैं तो उससे दो फायदे हो जाते हैं कि एक तो जैविक कचरों का निपटान हो जाता है, जो भी गंदगी सब तरफ फैली हुई रहती है, जीव जंतुओं के मल मूत्र और ये खरपतवार के कचरे और सब तरह के जो कचरे होते हैं जीव जंतुओं के, उन सबको अगर खड्डे में डाल के खाद तैयार की जाए तो एक तो कचरों का निपटान हो जाता है, दूसरा जो खाद हमें मिलती है वो मिट्टी को सहायता पहुंचाती है। तो इस तरह से हमें पर्यावरण संरक्षण में भी सहयोग मिलता है। खाद खेत के अपशिष्ट के पुनर्चक्रण में भी सहायता पहुंचाता है, रिसाइकलिंग का काम करता है।
फिर है उर्वरक। अब उर्वरक भी ज़रूरी हो जाते हैं। किस तरह से उर्वरक व्यावसायिक रूप से तैयार पोषक हैं, इसमें मिट्टी को नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम प्रदान करते हैं। ये क्या है? पोटेशियम, पोटेशियम और फास्फोरस और नाइट्रोजन प्रदान किए जाते हैं। जब मिट्टी में मौजूद नहीं है, पोषक तत्वों की कमी है, तो उनको उर्वरकों के माध्यम से भी हमें उपजाऊ बनाना होता है। तो उर्वरक के क्या लाभ होते हैं? देखो, एक तो ये आसानी से उपलब्ध हो जाता है, मार्केट में अवेलेबल है, खाद को बनाने में तो टाइम लगता है, इन्हें उपयोग कर लेना और स्टोर करना आसान होता है। इनको बाजार से जाके खरीद लो, बोरी में मिलते हैं तो इनको रख दो, तो स्टोर करना भी आसान होता है। इसके उपयोग से अच्छी कायिक वृद्धि पत्तियों में, शाखाओं में और फूलों में होती है, इनकी वृद्धि अच्छी होती है। अब इनके नुकसान, फायदे तो हैं लेकिन नुकसान भी इनके बहुत होते हैं। उर्वरक का उपयोग बड़े ध्यान से करना चाहिए। इनके सदुपयोग के लिए इनकी खुराक की उचित मात्रा, उचित समय और उर्वरक देने से पहले व बाद में ली जाने वाली सावधानियों को ध्यान में रख के करना चाहिए। तो उर्वरक का उपयोग एक तो ऐसे नहीं कि बहुत ज़्यादा मात्रा में इनका उपयोग कर लिया जाए, वो भी गलत हो जाता है। दूसरा, सही समय पे करना चाहिए, जिस समय पौधे को आवश्यकता है उर्वरकों की, तत्वों की, पोषक तत्वों की, जिस समय वो ग्रो कर रहे हैं तो उसी समय देना चाहिए। और उसको देने से पहले और बाद में किस किस तरह की सावधानी रखनी चाहिए, उन सब बातों का ध्यान रख के अगर हम उर्वरक का इस्तेमाल करें तो वो हमारे फायदे में रहेंगे। कभी-कभी उर्वरक अधिक सिंचाई के कारण पानी में बह जाते हैं, तो उर्वरक दे दिए, उसके बाद हमने पानी डाल दिया खेतों में, तो क्या होगा, उर्वरक बह जाएंगे, तो जो फायदा पहुंचना चाहिए था पौधों को वो नहीं मिलेगा, पौधे पूरा अवशोषण ही नहीं कर पाते। उर्वरक की यह अधिक मात्रा जल प्रदूषण का कारण भी बन जाती है, और जो पानी बह जाता है उसमें सारे उर्वरक चले जाते हैं, तो वो पानी कैसा हो जाता है, प्रदूषित हो जाता है। ठीक है, उर्वरक का सतत प्रयोग मिट्टी की उर्वरता को घटाता है, यानी कि अगर हम लगातार उर्वरकों का प्रयोग करते रहेंगे तो इससे मिट्टी उपजाऊ नहीं होगी, बल्कि उसका उपजाऊपन कैसा हो जाएगा, कम हो जाएगा, क्योंकि कार्बनिक पदार्थों की पुनः पूर्ति नहीं हो पाती है और इससे सूक्ष्म जीवों, भूमिगत जीवों का जीवन चक्र भी अवरुद्ध हो जाता है। उर्वरकों के उपयोग से अल्पावधि लाभ मिलते हैं। कैसे लाभ होते हैं? थोड़े समय के लिए मिलते हैं, एक ही फसल को इसके लाभ मिल पाते हैं। उर्वरक मृदा की उर्वरता को कुछ समय पश्चात हानि पहुंचाते हैं, मिट्टी की उपजाऊपन को, उनकी उर्वरता को क्या करते हैं, हानि पहुंचाते हैं। जबकि खाद के उपयोग के लाभ दीर्घावधि के लिए होते हैं। अगर हम लगातार खाद का इस्तेमाल करते हैं तो उससे जो लाभ मिलता है वो लंबे समय तक चलता है, और उर्वरकों से लाभ मिलता है वो अल्पावधि के लिए होता है, एक एक दो फसल के लिए ही होता है।
प्रश्न है, मिट्टी की उर्वरता को बनाए रखने के लिए खाद एवं उर्वरक के उपयोग की तुलना कीजिए। किस तरह से खाद और किस तरह से उर्वरक हमारे लिए उपयोगी है, एक बार इनकी तुलना कर लेते हैं। तो देखिए, सारणी बना के जब भी हम किसी की तुलना करते हैं, अगर हम सारणी बना के करते हैं तो हम आसानी से उनको कंपेयर कर पाते हैं, उनके साथ साथ उनके फ़ायदे नुकसान देख पाते हैं। तो खाद है, खाद में कार्बनिक पदार्थ अधिक मात्रा में होते हैं, उर्वरक में अकार्बनिक पदार्थों से ये बने हुए होते हैं। खाद जैविक अपशिष्ट पादप अवशेषों के अपघटन से बनाए जाते हैं और उर्वरक बनते हैं रासायनिक पदार्थों से, यानी कि ये मशीन के द्वारा बनाए जाते हैं। इनमें पोषक तत्वों की मात्रा कम होती है। खाद के अंदर पोषक तत्वों की मात्रा तो कम होती है और इसमें बहुत अधिक होती है, क्योंकि तो मशीनों से हम जैसा चाह रहे हैं वैसा बना रहे हैं, उतने पोषक तत्व उसके अंदर मिला रहे हैं। इनका भंडारण और स्थानांतरण असुविधाजनक होता है, क्योंकि वो गीले भी होते हैं, उनको किसी बोरे में भरना और उनको एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, असुविधाजनक होता है। जबकि उर्वरकों का भंडारण और स्थानांतरण दोनों ही काफ़ी सहूलियत के साथ हो जाता है। हम देखते हैं बाजार में बहुत आसानी से उपलब्ध होते हैं, थैलियों में आराम से उनको एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाया जा सकता है। खाद अधिक मात्रा में प्रयोग किए जाते हैं, इनकी हमें ज़्यादा आवश्यकता होती है, जबकि उर्वरक कम मात्रा में हमारा काम चल जाता है, यानी फसल को वो कम मात्रा में मिलते हैं तो भी, क्योंकि उनमें पोषक तत्व अधिक होते हैं तो कम मात्रा में भी वो फसल को फ़ायदा पहुंचाते हैं। ये पोषक तत्व विशिष्ट नहीं होते, क्योंकि जो खाद बन रही है वो सब तरह के जैविक कचरों से बन रही है, तो हम ये नहीं कह सकते कि भाई इसमें पोटेशियम की मात्रा ज़्यादा है या कैल्शियम की मात्रा ज़्यादा है, कुछ विशिष्ट नहीं होते हैं, इनमें पो-, सभी पोषक तत्व उपस्थित होते हैं। किसकी मात्रा ज़्यादा है किसकी कम मात्रा है ये तय नहीं कर सकते। जबकि पोषक तत्व विशिष्ट होते हैं, इनमें एक या दो से अधिक तत्व होते हैं। इसमें हम बाजार से जाके खरीद सकते हैं कि भाई पोटेशियम रिच फर्टिलाइज़र हमको दो, तो कैल्शियम रिच फर्टिलाइज़र दो, तो इसमें विशिष्ट होते हैं। इनमें कौन सी मात्रा का वे-, कौन से पोषक तत्व हमें चाहिए, उस तरह का पोषक तत्व का, उस तरह उस मात्रा वाले उर्वरक का इस्तेमाल हम कर सकते हैं। फिर खाद के लगातार उपयोग से मिट्टी की गुणवत्ता और उर्वरता बढ़ती है, तो ये पॉजिटिव आ गया कि इसके अंदर खाद का अगर हम इस्तेमाल कर रहे हैं तो मिट्टी की गुणवत्ता को बढ़ा रहा है, उसके उपजाऊपन को बढ़ा रहा है, उर्वरता को बढ़ा रहा है। और इनके लगातार उपयोग से क्या हो रहा है, मिट्टी की गुणवत्ता भी कम हो रही है, उर्वरता भी कम हो रही है, यानी कि ये सस्टेनेबल नहीं है, लगातार आपको इसका उपयोग नहीं करना चाहिए।
और खाद क्या होती है? सस्ती होती है, जबकि ये महंगे पड़ते हैं। इनके उदाहरण कौन-कौन से हैं? खाद कौन सी होती है? कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट और हरी खाद। और इनके उदाहरण क्या है? Urea, potash, ammonium phosphate, super phosphate. तो ये हैं उर्वरकों के नाम जो कि मार्केट में हमें अवेलेबल हैं। तो इस तरह से हमने पढ़ा कि फसल उत्पादन का प्रबंधन कैसे किया जा सकता है जिससे कि खाद्य संसाधनों में सुधार हो सके। अब फसल की सुरक्षा कैसे की जा सकती है? फसल अब अच्छी उग गई है, अब इसको सुरक्षा करने तक भी हमें इनका बहुत ध्यान रखना पड़ता है, तभी जाके हम एंड में जान पाते हैं कि फसल का उत्पादन अच्छा हो गया। तो इन सभी स्टेजेस पे हमको फसलों का ध्यान रखना होता है। तो अगले वीडियो के अंदर हम समझेंगे कि फसल की सुरक्षा कैसे की जाएगी। ठीक है, थैंक यू.